नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UPSSSC ANM 2022 भर्ती परीक्षा को लेकर के यहाँ पर बात करेंगे और बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना है और वीडियो को आपको पूरा देखना है, लास्ट तक देखना है। देखिए, हमने जब इसके पहले कट ऑफ बताई थी आप सभी को तो बहुत सारे लोगों का ये तर्क था कि इतनी कम कट ऑफ नहीं जाएगी। तो अभी आप यहाँ पर देख लीजिए, इतनी कम कट ऑफ की तो बात छोड़िए, अभी जिसके 10 नंबर होंगे उनको भी क्वालिफाइड घोषित किया जा सकता है, उनको भी शॉर्ट लिस्ट किया जा सकता है अगले स्टेज के लिए, यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रोसेस के लिए। और इसके पीछे का रीज़न अभी हम आपको बताएंगे। अभी अगर आप देखेंगे तो UPSSSC की लोअर 2019 की भर्ती का जो है डीबी चल रहा है, जहां पर आप देखेंगे 672 कैंडिडेट्स हैं और वहां पे जो है लगभग 3 गुना, यानी लगभग जो है 1800 कैंडिडेट्स को मौका मिला है, लगभग 3 गुना। तो अब पहले ऐसा नहीं होता था, पहले जितनी सीटें होती थी उतने ही कैंडिडेट्स को बुलाए जाते थे, फिर वहाँ पर वेटिंग लिस्ट जारी होती थी, उसमें बहुत दिक्कतें होती थी। अब क्या करते हैं UPSSSC की तरफ से, जितनी सीटें होती हैं उसके कम से कम 1.5 गुना, 2 गुना, 2.5 गुना या फिर 3 गुना कैंडिडेट्स को मौका मिल रहा है। और आपके भर्ती के केस में क्या है कि 9212 सीटें हैं और टोटल जो है इसमें लगभग एग्जाम देने वाले मैक्सिमम 17,000 हो सकते हैं, 16,500 से लेकर के 17,000, मैक्सिमम 17,000। तो अगर यहाँ पे देखेंगे तो डबल भी नहीं है। और इसमें भी आप देखेंगे तो बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिनके ओएमआर में ऐसी मिस्टेक्स हुई है। जैसे हमने बताया था आप सभी को कि रजिस्ट्रेशन नंबर रोल नंबर में से दोनों ही अगर गलत है गोला भरने में, ऊपर जो आपने बॉक्स में लिखा है उसमें गलती चल जाती है, लेकिन जो गोला भरना होता है उसी से आपकी स्कैनिंग, उसी से आपका Result आता है। तो उसमें अगर कोई गलती अगर दोनों में हो गई तो फिर वहाँ पर Result रुक जाएगा, मुश्किल है Result आना। किसी एक में गलती है, दूसरा बिल्कुल सही है तो आपका Result 100% आना चाहिए। सीरीज आपने गलत भरा है ऊपर बॉक्स में, लेकिन नीचे गोला सही भरा है तो आपका Result आएगा। अगर गोला भरने में गलती हुई है तो फिर वहाँ पे दिक्कत हो सकती है। क्वेश्चन बुकलेट नंबर भरने में अगर गलती हुई है लेकिन सीरीज आपने सही भरा तो भी आपका Result आना चाहिए। सिग्नेचर में अगर थोड़ा बहुत गलती हो गई है तो Result आना चाहिए। नाम हिंदी में लिखना था। तो यहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पर ओएमआर में कुछ ऐसी मिस्टेक्स हो गई है कैंडिडेट से, जहाँ से उनका Result जो है रुक सकता है। और उसके लिए केवल एक सोल्यूशन था कि आप आयोग से संपर्क करें, बाकी आयोग वहाँ पर कार्रवाई करे या न करे उनके ऊपर डिपेंड करेगा, क्योंकि वहाँ पर कोई हम ये नहीं कह सकते कि आयोग वहाँ पर एक्शन लेगा या कार्रवाई करेंगे उन उन ओएमआर सीट या उन उन जो त्रुटि हो गई है जिस ओएमआर में उनके जो है Result की जांच की जाएगी। तो ये पूरी तरह से आयोग के ऊपर निर्भर करेगा। दूसरा चीज़ यहाँ पर देखिए कि बहुत सारे लोगों ने ऐसी गलती कर दी है फॉर्म भरने में कि वहाँ पर उनको वेरिफिकेशन के टाइम पर दिक्कत हो सकती है। अब उसमें क्या क्या उन्होंने दिक्कतें, क्या क्या गलतियाँ की है, ये सब चीज़ें हम डिटेल में बात कर चुके हैं कई बार। तो यहाँ पर केवल हम बात करेंगे कि क्यों यहाँ पर 10 नंबर वालों को भी मौका मिल सकता है। डीबी में जितने लोग यहाँ पर एग्जाम दिए हैं लगभग सभी को बुलाया जा सकता है, सभी को शॉर्टलिस्ट किया जा सकता है, या फिर बहुत होगा तो 1.5 गुना 1.5, यानी 9212 का आप 1.5 करेंगे तो लगभग आप यहाँ पे मान के चलें कि 14,000 के अराउंड कैंडिडेट्स को मौका मिल सकता है। फिर Document वेरिफिकेशन होगा। Document वेरिफिकेशन में भी हो सकता है कुछ लोगों के साथ दिक्कत हो, कुछ लोगों के साथ हो सकता है वेरिफिकेशन में प्रॉब्लम हो। हालांकि कोशिश करिए आपकी कोई भी छोटी सी गलती हो उसके लिए क्या सोल्यूशन हो सकता है, सोल्यूशन को आप पहले से जानते हुए पूरी तैयारी आप करके जाएं। हमने आप सभी से कहा था कि सपोर्टिंग documents का सहारा आप सभी को ज़रूर लेना है। जैसे मान लीजिए आपने जाति निवास EWS आपके पास पुराना नहीं था, पहले का नहीं था, आपने फॉर्म में डाल दिया या फिर बहुत पुराना है, तो आप तुरंत एक नया बनवा लीजिए। अगर काम बन जाता है उससे तो बहुत अच्छा है। और इसके अलावा जो पिता और पति वाला है, हमने कह दिया था कि जो इंटर कास्ट वाले हैं आपको पति वाला नहीं चलेगा, पिता वाला ही चलेगा। और अगर सेम जाति की है और उस स्थिति में अगर पिता वाला है फिर कोई दिक्कत नहीं, अगर पति वाला है तो वहाँ पे आप एक नोटरी ज़रूर बनवा लें कि आपकी विवाह सेम जाति में हुई है, उसकी वजह से कोई दिक्कत नहीं हो, क्योंकि नोटिफिकेशन में तो यही लिखा है कि पिता पक्ष से प्रमाण पत्र निर्गत होना चाहिए कास्ट वाला, उसमें ऐसा मेंशन नहीं किया है कि सेम जाति है या फिर इंटर कास्ट है, तो ऐसा लिखा नहीं उन्होंने, तो फिर वहाँ पे बाद में वो मानेंगे कि नहीं मानेंगे इस बात की गारंटी कौन देगा। तो आप अपने स्तर से कोई कोई आप लेकिन मत रखिए, कोई गलती मत करिए आप। या फिर अभी आप नया बनवा लीजिए पिता पक्ष का, मान लीजिए पहले का आपके पास है पति पक्ष का, अभी आप नया बनवा लीजिए पिता पक्ष का जाति निवास, चाहे EWS हो, EWS में कोई दिक्कत नहीं होती, वहाँ पे सामान्य वर्ग होते हैं उसमें कोई दिक्कत नहीं होती। तो ये सब चीज़ें होती हैं जो आपको ध्यान रखना है और इसमें आप तुरंत बनवा लीजिए Document बिना किसी से पूछे। कोई कह दे नहीं चल जाएगा तो आप उनके उस बात के भरोसे रह गए और दिक्कत अगर आपको होगी वेरिफिकेशन में तो फिर वहाँ पे आप किसको जिम्मेदार आप बोलने जाएंगे। तो आप अपने स्तर से पूरी तैयारी रखें, बाकी लोग अपने हिसाब से लोग गारंटी दे देंगे क्योंकि वेरिफिकेशन उनको नहीं कराना है, नौकरी आए उनकी दिक्कत नहीं होगी, दिक्कत आपको होगी वहाँ पे। तो ये आप ध्यान रखिएगा। अभी Revised ans key आएगी, Revised ans key में कम से कम दो से तीन नंबर बढ़ने चाहिए, जहाँ तक मुझे लग रहा है दो से तीन नंबर बढ़ने के बाद जो कॉमन नंबर मिलेंगे, जिनके सही होंगे उनको तो कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा, जिनके गलत हो गए या फिर जिन्होंने अटैम्प्ट नहीं किया होगा तो उनको वो नंबर हंड्रेड परसेंट मिलेंगे। इसके अलावा संविदा वाले में जिन लोगों ने गलती कर दी है कि संविदा हमारा दो साल था, हमने तीन साल डाल दिया, तीन साल पूरा नहीं हुआ था, या फिर हमारा प्राइवेट का था, या फिर हम आशा वाले थे तो उन्होंने भी डाल दिया हुआ है, तो इसके लिए आपके पास एक ही सोल्यूशन है कि आप उसका एक नोटरी बनवा लीजिए या फिर आप आयोग से पहले संपर्क कर लीजिए कि हमसे इस प्रकार की गलती हो गई है, क्योंकि वो नंबर Merit में जुड़ने हैं, Merit कहीं ना कहीं प्रभावित होगी। तो फाइनल Merit लिस्ट बनने से पहले और Document वेरिफिकेशन के टाइम पे ही आप सभी प्रमाण पत्र अपने स्तर से तैयार रखें, जो भी आपसे गलतियां हो गई हैं कि उसी समय ही उनको रेक्टिफाई किया जा सके। तो पहले सबसे पहले यहाँ पर Revised ans key आएगी, जहाँ से ये पता चलेगा कि कितने कॉमन नंबर मिले, कितने नंबर बढ़े, वहाँ पे कुछ हो सकता है क्वेश्चन की ऑप्शन में बदलाव भी किया गया हो। उसके बाद जो फिर आपका Result आएगा फाइनल, मतलब Result आएगा केवल कह लीजिए, क्योंकि फाइनल Merit लिस्ट नहीं होगी वो। Result में जो है, जो जितने भी कैंडिडेट यहाँ पे डीबी के लिए शॉर्ट लिस्ट किए गए होंगे, या तो सबको मौका मिल सकता है। सबको मौका मिलने का मतलब है कि कितने भी नंबर आपके हों फिर आपको डीबी के लिए बुलाया ही जाएगा। तो सभी लोग तैयार रहिए डीबी के लिए, सभी लोग। और बहुत अगर मैक्सिमम कंडीशन बनेंगे तो फोर्टीन थाउजेंड, लगभग डेढ़ गुना आप मान के चलें, वन पॉइंट फाइव, तो लगभग जो है चौदह हज़ार से भी ज़्यादा लोगों को मौका मिल सकता है डीबी के लिए। ये जो कुछ भी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ सबके पीछे एक तर्क है, रीजन। हमने आपके आपको उदाहरण में दिया कि लोअर 2019 का डीबी चल रहा है, आप जूनियर असिस्टेंट का देख लीजिए, आप हर जगह आप देख लीजिए, या फिर युवा कल्याण अधिकारी की इसी प्रकार से उनके भी जो है देखेंगे तीन लिस्ट उनकी जारी हुई थी एक एक करके, क्योंकि पहली बार उन्हें जितने कैंडिडेट थे उतने को ही बुलाया था। फिर उन्होंने नियम बदला, जितने कैंडिडेट जितनी सीटें होती हैं उसके दो गुने तीन गुने बुलाते हैं, ये उनके ऊपर डिपेंड करता है डीबी के लिए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, या फिर जो भी नेक्स्ट स्टेज होता है, ठीक है। तो फिर यहाँ से डीबी के बाद फिर आपकी बनेगी फाइनल Merit लिस्ट, और फाइनल Merit लिस्ट की जो कट ऑफ होगी वो अंतिम कट ऑफ होगी, उसके आधार पर आपका चयन वहाँ पे डिसाइड होगा। मान लेते हैं डीबी पे सबको बुलाया गया, डीबी में मान लीजिए कि पंद्रह हज़ार लोग पास होकर के आए, या फिर चौदह हज़ार को बुलाया गया, बारह हज़ार तेरह हज़ार लोग पास होकर के आए, तो फिर उनसे जो है नौ हज़ार दो सौ बारह पदों के सापेक्ष कैटेगरी वाइज अलग अलग कैटेगरी के, हो सकता है किसी कैटेगरी में ज़्यादा कैंडिडेट हो तो वहाँ पे कैटेगरी वाइज ही कट ऑफ बनेगी, ऐसा नहीं कि ओवरऑल नहीं बनती, कैटेगरी वाइज ही कट ऑफ बनेगी आपकी। और पीएच में कोई भी सीट नहीं है तो पीएच वालों को जनरल में ट्रीट किया जाएगा, बाकी जो जिन कैटेगरी की सीटें हैं उनको उसी हिसाब से उनको फ़ायदा मिलेगा उसका। संविदा वालों के जो नंबर है उनके Merit में जुड़ेंगे, ये आप ध्यान दीजिएगा। फाइनल Merit में संविदा वाले के नंबर जुड़ करके ही आपकी Merit बनेगी। हो सकता है पहले स्टेज पर नंबर ना जुड़े, डीबी के बाद नंबर जुड़े, क्योंकि देखिए संविदा वाला थोड़ा सा आप देख लीजिए कि संविदा वाले जितने भी लोग हैं, हो सकता है कि पहला जो स्टेज डीबी हो वहाँ पे एक बार वेरीफाई करे हो कि आपके पास है कि नहीं अनुभव प्रमाण पत्र सही सही, उसके बाद फिर जो है आपका जो नंबर है संविदा वाला भारांक है उसको आपको फाइनल Merit में जोड़ करके ही वो कट ऑफ बनेगी, तो वहाँ पे फिर आपका सिलेक्शन तय है। तो हंड्रेड परसेंट तो नहीं, लेकिन ninety nine point nine nine percent मुझे लग रहा है कि यहाँ पे सभी को मौका मिल सकता है डीबी के लिए। Result आपका जो है जून में ही आएगा, जून में चाहे जब आए, पंद्रह जून को आए, बीस जून को आए, पच्चीस जून को आए, जून लास्ट में आए, Result आपका जून में ही आने की प्रबल संभावना है। तो बस इतनी ही बात करेंगे इस वीडियो के माध्यम से, और आगे की फिर से मिलेंगे। जो भी आपके मन में सवाल हो आप यहाँ पे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप पूछ लें, कोई भी आपके मन में छोटा सा भी डाउट हो, सही और ऑथेंटिक न्यूज़ आपको हमारे चैनल के माध्यम से दी जा रही है। पीईटी 2022 की तैयारी जो लोग करना चाहते हैं वो तैयारी करते रहे, प्रैक्टिस उसके लिए भी चल रहा है, और आगे की जो भी अपडेट्स होगी आप सभी को नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। तो वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक शेयर करके साथ में सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो। धन्यवाद।